दोस्तों, लगता है कि कैनेडियन सरकार के ऊपर आजकल पन्नू पालने का शौक चढ़ा हुआ है, लेकिन दोस्तों इसकी कीमत भी Canada को अदा करनी पड़ेगी। शक्तिशाली समय Canada के इतने टुकड़े करेगा, इतने टुकड़े करेगा कि ट्रूडो की जिंदगी बीत जाएगी, लेकिन वो गिन नहीं पाएंगे। दोस्तों, मेरा जीवन कोरा कागज कोरा ही रह गया, क्योंकि दोस्तों हरदीप सिंह पन्नू का पन्ना कोरा था और कोरा हमेशा बना रहेगा। लेकिन भाई साहब बड़बोले हैं, तो भैया जी जो Canada में रहने वाले हिंदू हैं उनको भैया जी गरे आ रहे हैं कि Canada छोड़ के भाग जाओ, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, जबकि ये पन्नू सरेआम धमकियां दे रहे हैं। उस समय Canada के प्रधानमंत्री लगता है पत्ते खेल रहे हैं। इसलिए दोस्तों ध्यान हो आपको, पिछले महीने जस्टिन ट्रूडो की लुगाई भाग गई थी। कारण यही है कि जस्टिन ट्रूडो के कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, उन्हें पता ही नहीं है कि असली प्राथमिकताएं उनकी क्या होना चाहिए। ये अपने देश में सांप पाल रहे हैं, सांपों की रक्षा कर रहे हैं, लेकिन ये दुश्मनी ले रहे हैं भारत जैसे देश से, जिस पर ये हंड्रेड परसेंट निर्भर हैं। अब दोस्तों आप लोग कह सकते हैं कि बड़े पैमाने पर भारतीय Canada जाते हैं और भारतीय विदेश मंत्रालय ने एडवाइजरी भी जारी कर दी कि भैया Canada में माहौल खराब हो रहा है, बच के रहियो वहां पर, मत जाओ Canada. दोस्तों ये जो भारत सरकार ने किया है वो तो टिट फॉर टैट है, जैसा Canada ने किया हूबहू वही भारत कर रहा है। लेकिन दोस्तों जरा आप स्वयं देखिए Canada खुद कितने पानी में है। हमारे भारतीय विद्यार्थी जो Canada पढ़ने जाते हैं उससे Canada का एजुकेशन सेक्टर चल पा रहा है। चालीस परसेंट वहां पर जो स्टूडेंट हैं विदेशी वो भारत से गए हुए हैं। साथ में दोस्तों ये आंकड़ा तो छोटा है, आज की डेट में जब Canada मंदी के मुहाने पर खड़ा हुआ है तो इनकी कंपनियों से पूछा जा रहा है कि आपकी सबसे बड़ी समस्या क्या है, तो उन कंपनियों को टेंशन है हेड काउंट की। कंपनियों को उनकी फैक्ट्रियां चलाने के लिए वर्कर चाहिए। आतंकवादी तो विनाश के लिए जाने जाते हैं, उत्पादन करने की तो उनकी औकात नहीं है। ये जो खालिस्तानी लोग हैं इनसे करवा के दिखाएं ट्रूडो उत्पादन, तब जाने हम ट्रूडो को कि कितने बात के पक्के हैं अपनी। दोस्तों आप स्वयं देखिए आज की डेट में साढ़े छह लाख जॉब Canada में ऐसे हैं जिनके लिए लोग नहीं मिल रहे हैं। परिणाम स्वरूप कंपनियों को जो पुराने वर्कर्स हैं उनको बनाए रखने के लिए सैलरी बढ़ानी पड़ रही है, जिससे कंपनियों की कॉस्ट बढ़ती है, Canada की महंगाई में इजाफा हो रहा है। तो चूंकि कंपनियां परेशान हैं, Canada प्रगति नहीं कर पा रहा है, इसलिए ये भारत से लोग बुलाते हैं।
हम भारतीयों को वीजा देकर Canada कोई उपकार नहीं कर रहा है भैया जी, मुद्दे की बात है ये। हमारे तो भैया एक एनआरआई दोस्त का फोन आ गया, वो कहता है कि तुम साहब वीडियो में Canada को इतनी गालियां दे रहे हो, तुम्हें वीजा नहीं देगा Canada. तो हमने तो उनसे साफ कह दिया कि भैया जी भाड़ में जाए Canada, हम तो Canada के वीजा की बत्ती बना के कान में डालते हैं, कान में। फिर भी दोस्तों हमारे जो भारतीय Canada जाते हैं वो स्वाभिमानी हैं, जितनी उन्हें Canada जाने की आवश्यकता है उससे कहीं ज्यादा जरूरत Canada को उनकी है। इसलिए दोस्तों हमें डिफेंसिव होने की, डरने घबराने की कोई जरूरत नहीं है। जो विवाद है चलना चाहिए। Canada को भारतीय वर्कर्स की जरूरत भविष्य में भी पड़ती रहेगी, झक मार के उन्हें भारतीय वर्कर्स बुलाने पड़ेंगे। इसलिए भाई साहब Modi ji का साथ देना है और इस लड़ाई को शिद्दत के साथ लड़ना है। जो होगा देखा जाएगा।